आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। पहले मुख्य समाचार। केंद्र ने राज्यों से कोरोना टीकाकरण की गति तेज करने को कहा। राज्य सरकार और निजी क्षेत्र मिलकर गांवों में आईटीआई खोलें, मुख्यमंत्री ने दिया प्रस्ताव। जनसामान्य से बातचीत के लिए महिला बाल विकास विभाग का सहभागिता संवाद कार्यक्रम कल से शुरू होगा और अच्छी खबर में आज सुनिए, महिला स्वसहायता समूह के प्रयासों ने राइस मिल को बदला मुनाफे के सौदे में। अब समाचार विस्तार से। केंद्र सरकार ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से कोरोना टीकाकरण की गति तेज करने को कहा। राज्यों के स्वास्थ्य मंत्री और राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के प्रबंध निदेशकों के साथ चर्चा के दौरान स्वास्थ्य सचिव श्री राजेश भूषण ने कहा कि टीकाकरण का दायरा बढ़ाने की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि प्रत्येक सत्र में टीके लेने वालों की औसत संख्या बढ़ाई जानी चाहिए। श्री भूषण ने राज्यों के स्वास्थ्य सचिवों से कहा कि वे टीकाकरण की दैनिक गति का विश्लेषण करें और इस गति को बढ़ाने के लिए जरूरी कदम उठाएँ। राज्य को सलाह दी गई कि वे कोविन प्लेटफॉर्म पर पंजीकृत सभी लोगों का टीकाकरण सुनिश्चित करें। राज्यों को ये लक्ष्य प्राप्त करने के लिए कार्यनीति तैयार करने और यथासंभव अन्य स्वास्थ्य केंद्रों में भी टीकाकरण सत्र आयोजित करने को कहा गया है। अब तक 12 राज्यों में 60 प्रतिशत स्वास्थ्य कर्मियों को टीके लगाए जा चुके हैं। राज्यों को टीकाकरण की गति बढ़ाने के लिए जिला और प्रखंड स्तर पर समीक्षा करने की सलाह दी गई है। स्वास्थ्य सचिव ने कहा कि सिर्फ 21 दिन में 50 लाख लोगों को कोरोना के टीके लगाए गए हैं, जो किसी भी अन्य देश के मुकाबले काफी अधिक हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रस्ताव दिया कि सोशल कॉरपोरेट रिस्पांसिबिलिटी के तहत सरकार और कंपनियाँ मिलकर गाँव में आईटीआई खोलें। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कल दमोह जिले के कैमोर के ग्राम अमेहटा में एसईसी लिमिटेड की नवीन इकाई का भूमि पूजन के अवसर पर बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि सरकार तेज गति से विकास कर रही है, इससे उद्योगों से रोजगार मिलेगा। इस प्लांट से लगभग पाँच हजार लोगों को प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिलेगा, जिसमें पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय युवा हों। उन्होंने युवाओं से कहा कि वे अपना कौशल विकास करें। सरकार उद्योगों के लिए स्किल्ड मैन पावर उपलब्ध कराएगी। इस क्षेत्र में माइनिंग की विशेष संभावनाएँ हैं। यहाँ माइनिंग एवं प्रोसेसिंग के माध्यम से रोजगार के अवसर बढ़ाए जा सकते हैं। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि निजी कंपनी का सीमेंट प्लांट इस क्षेत्र की आर्थिक दशा बदल देगा। ये पर्यावरण फ्रेंडली है तथा इसमें अंडरग्राउंड वाटर का प्रयोग नहीं होगा। साथ ही तैंतीस प्रतिशत क्षेत्र ग्रीन बेल्ट रहेगा। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि कैमोर, विजय राघवगढ़ तथा बरही बाईपास निर्माण की व्यवस्था की जाएगी। पिपरिया, बदावन, सुडरी, खतौली मार्ग को भी सुधारा जाएगा।
महिला बाल विकास विभाग द्वारा विभागीय अधिकारी कर्मचारियों, आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं, किशोरी बालिकाओं तथा जन सामान्य के लिए सहभागिता संवाद का लाइव प्रसारण शुरू किया जा रहा है। कार्यक्रम का पहला प्रसारण कल दोपहर दो से चार बजे के मध्य किया जाएगा। ये लाइव प्रसारण विभागीय यूट्यूब चैनल, ट्विटर एवं फेसबुक पेज MP तथा आंगनवाड़ी रेडियो ऐप पर प्रसारित होगा। कार्यक्रम में विभागीय योजनाओं सहित स्वास्थ्य, पोषण, सुरक्षा आदि विषयों पर संदेश की जानकारी विभागीय अधिकारियों और विषय विशेषज्ञों द्वारा दी जाएगी। कार्यक्रम के दौरान कोई भी प्रतिभागी चैट बॉक्स में जाकर अपने प्रश्न पूछ सकता है। प्रत्येक माह में प्रथम शुक्रवार और चौथे मंगलवार को बालिकाओं से संबंधित विषय पर चर्चा, दूसरा चौथे गुरुवार को महिला सशक्तिकरण, प्रथम और चौथे शनिवार को बाल संरक्षण तथा प्रथम एवं चौथे बुधवार को एकीकृत बाल विकास योजनाओं पर विस्तृत चर्चा होगी। प्रदेशव्यापी गिद्ध गणना का अंतिम चरण आज से शुरू होगा। प्रदेश के सभी 16 वृत्त और 8 संरक्षित क्षेत्रों में गिद्ध गणना कार्य वन विभाग के अधिकारी कर्मचारी डब्ल्यूडब्ल्यूएफ, डब्ल्यूडब्ल्यूआई के प्रतिभागियों के अलावा स्वयंसेवक और फोटोग्राफर द्वारा संयुक्त रूप से किया जाएगा। गणना के बाद डाटा संकलन का कार्य वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल में होगा। मुख्य वन प्राणी अभिरक्षक एवं प्रधान मुख्य वन संरक्षक वन्य प्राणी आलोक शर्मा ने बताया कि प्रदेशव्यापी गिद्धों की गणना की शुरुआत वर्ष 2018 से की गई थी। इसमें 7028 गिद्धों का आकलन किया गया था। वर्ष 2019 में ये संख्या आठ हजार तीन सौ अंठानवे पाई गई। गिद्ध गणना का कार्य दो चरणों में किया जाता है। पहला चरण अक्टूबर नवंबर माह में और द्वितीय चरण जनवरी फरवरी माह में आयोजित किया जाता है। प्रदेश में कुल सात प्रजातियों के गिद्ध पाए जाते हैं। इनमें से चार प्रजाति स्थानीय और तीन प्रजाति प्रवासी हैं, जो शीतकाल समाप्त होते ही वापस चली जाती हैं। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री कार्यालय में राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि इस साल का आम बजट देश में कोविड के बाद की स्थिति के अनुरूप है और ये कोविड के बाद की अवधि में दृष्टि पत्र के रूप में काम करेगा। एक कार्यक्रम में डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि भारत दुनिया को ये दिखाने में सफल रहा है कि आपदा को अवसर में कैसे बदला जाता है। डॉक्टर सिंह ने कहा कि बजट ने विश्व समुदाय को स्पष्ट संकेत दिया है कि भारत अब एक अग्रिम पंक्ति का देश बनेगा और वैश्विकता नेता के रूप में काम करेगा। उन्होंने कहा कि केंद्रीय बजट समाज के हर वर्ग के लिए है और ये आजादी के बाद पहली बार है कि बजट में स्वास्थ्य क्षेत्र में बड़े पैमाने पर जोर दिया गया है।
कोरोना काल में जब तमाम व्यवसाय दुष्प्रभावित हुए, तब प्रदेश की बेटी मीना रहंगडाले का कार्य भी बंद हो गया। उन्होंने हिम्मत नहीं हारते हुए महिलाओं का समूह बनाया और राइस मिल शुरू की। मीना की ये कोशिश रंग लाई और आज महिलाओं के स्व सहायता समूह द्वारा चलाई जा रही ये राइस मिल मुनाफा अर्जित कर रही है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने भी मन की बात कार्यक्रम में मीना रहंगडाले की इस कोशिश की तारीफ की। प्रस्तुत है हमारी अच्छी खबर में मीना रहंगडाले की सफलता की कहानी।
मध्य प्रदेश के चिचगांव की एक राइस मिल में दिहाड़ी पर काम करने वाली आदिवासी महिलाओं की जब कोरोना महामारी के चलते आय प्रभावित हुई तो वे निराश नहीं हुई। इन महिलाओं में से एक मीना राहंगडाले ने सभी महिलाओं को जोड़कर एक स्वयं सहायता समूह का गठन किया।
मेरा नाम मीना राहंगडाले है। मैं ग्राम चिचगांव से हूँ और योग्यता स्व सहायता समूह की अध्यक्ष हूँ। कुछ पैसे हमें आ, मिला, उससे हमने सहयोग की राशि, उसकी सहयोग की राशि के साथ हमने कहीं से कर्ज कर्ज लेके बड़ी मिल की बड़ी मिल लगाने की सोची की राशि संगठन की सहायता से मिली।
आजीविका मिशन की मदद से इस स्वयं सहायता समूह ने उसी राइस मिल को खरीदा जिसमें ये महिलाएँ काम कर रही थीं।
आजीविका मिशन के जिला परियोजना प्रबंधक ओम प्रकाश बेदुआ बताते हैं कि।
आज ना सिर्फ ये महिलाएँ अपनी राइस मिल चला रही हैं, बल्कि इस अवधि के भीतर लगभग तीन लाख रुपए का लाभ भी कमा चुकी हैं।
कोरोना के समय में पूरी इकाइयाँ जो हैं वो बंद हो गई। ऐसी स्थितियों में समूह की दीदियों ने निर्णय लिया कि जो आजीविका मिशन के माध्यम से प्राप्त ग्रांट की राशि के अतिरिक्त उन्होंने क्रेडिट किसान क्रेडिट कार्ड और अपनी स्वतः की राशि को एकत्रित किया और इसके पश्चात में उन्होंने जो है राइस मिल जो इकाई की कीमत है वो दस लाख रुपए के आसपास है, वो इकाई उन्होंने ले ली, खरीदी कर ली है उस इकाई की और आज उस इकाई के माध्यम से औसतन 20 से पच्चीस हजार रुपये प्रति माह उस समूह को राशि जो है लाभ की प्राप्त हो रही है।
मीना रहंगडाले ने अपनी खुशी जाहिर करते हुए कहा कि उनकी खुशी दोगुनी हो गई जब देश के प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने मन की बात कार्यक्रम में उनकी कहानी साझा की। मीना मुश्किलों को चुनौती में बदलकर न सिर्फ खुद आत्मनिर्भर बनी हैं, बल्कि अपने जैसी अन्य महिलाओं को भी आत्मनिर्भरता की राह दिखाई है।
पूजा पीवर्धन, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्र ने राज्यों से कोरोना टीकाकरण की गति तेज करने को कहा। राज्य सरकार और निजी क्षेत्र मिलकर गांवों में आईटीआई खोलें, मुख्यमंत्री ने दिया प्रस्ताव। जनसामान्य से बातचीत के लिए महिला बाल विकास विभाग का सहभागिता संवाद कार्यक्रम कल से शुरू होगा। और अच्छी खबर में आज महिला स्वसहायता समूह के प्रयासों ने राइस मिल को बदला मुनाफे के सौदे में। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।